कहते हैं मन में अगर जज्बा हो, हिम्मत हो तो आप कुछ भी कर सकते हैं। जी हाँ, कुछ यही कर दिखाया है दीपा मलिक ने, जो अपने ऊपर अपंगता को हावी नहीं होने दिया और अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक ख्याति प्राप्त कर चुकी है। तो चलिए सुनते हैं यह भेंट वार्ता। दीपा जी, सबसे पहले ये बताइए कि जब आपका बचपन स्टार्ट हुआ तो उस टाइम आपने क्या सोचा था अपने फ्यूचर की प्लानिंग को लेकर?
देखिए, मैंने तो पैरालिसिस बचपन में बहुत जल्दी देख लिया था। मैं जब पाँच साल की थी तो पहली बार मेरी टांगों में कमज़ोरी महसूस हुई थी।
हम्म, हम्म,
साढ़े पाँच साल से लगा के साढ़े आठ साल तक ये फ़ेज़ रहा।
हम्म, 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 जी।
तो इस फ़ेज़ में इतना स्ट्रगल देख लिया था, फैमिली का स्ट्रगल देख लिया था, कभी मम्मी अस्पताल में, कभी पापा अस्पताल में टर्न ले रहे हैं।
लेकिन उस हम्म, हम्म,
एंड स्कूल भी मैं जाती थी तो सारा टाइम स्कूल तो नहीं मैं जा पाती थी, लेकिन एग्ज़ाम देने जब जाती थी तो मेरे जैसे म्यूज़िकल वो जो स्टैंड होते हैं वैसे सामने मेरी किताब रखी, क्योंकि गर्दन मुड़ा नहीं करती थी, सर्जरी नई नई थी।
हम्म, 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 हम्म। कब आपको आगे पता चला कि आपको स्पोर्ट्स में जाना है या एडवेंचर्स में जाना है, इस तरह की बात आपके माइंड में कब आया?
कहते हैं ना पूत के काम <laughs> पाँव पालने में नज़र आते हैं, तो उलझुल काम तो मेरे शुरू हो ही चुके थे।
हाँ।
जब साइकिल कभी सीधी नहीं चलानी, हमेशा उसकी सीट पे खड़े होके चलानी या उल्टे बैठ के चलानी या उसको कोने में ले जाके कुदाना, उल्टे सीधे काम करने, लड़कों के साथ घुस के फुटबॉल खेलने लग जाना, मतलब ये काम सारे वैसे चल रहे थे।
हाँ। हम्म, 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 हम्म,
लेकिन ये था कि उस ज़माने में कोई ऐसा एडवेंचर स्पोर्ट्स या हमको कोई ऐसा चैनलाइज नहीं किया जाता था या कोई ऐसा बाइकिंग की कोई दुनिया नहीं थी। बहुत शौक था, मैं हमेशा यही हंसती हूँ कि मुझे पहियों का बड़ा शौक था और मेरी अर्ज़ी शायद गलत लग गई और मेरे को व्हील चेयर मिल गई।
हम्म, हम्म, हम्म,
चाहिए तो दूसरे पहिए थे, लेकिन खैर वो भी मैंने हासिल किए।
हम्म, ये बैड लक है।
एक छुपा हुआ एक हमेशा से एक हॉबी रही है कि मुझे गाड़ियाँ चलानी है, मुझे रेसिंग करनी है, मुझे रैलिंग करनी है।
और ये आपका बचपन से रहा शौक?
ये शौक कहीं ना कहीं दबा हुआ हमेशा रहा, क्योंकि चुपके चुपके किसी की गाड़ी चलाना, किसी अपने बड़े लड़के से मांग के उसकी मोटरसाइकिल चलाना, फिर उसकी सीट के ऊपर खड़े होके स्टंटबाजी करना और पकड़े जाना, तो कभी-कभी पिताजी की डांट खाना, क्योंकि अगर आप ये सब कर रहे हो तो उस ज़माने में आवारा बोला जाता था, बड़ी आवारा किस्म की लड़की है या बोल्ड किस्म की लड़की है।
जी। हम्म, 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 हम्म। <laughs> डांट खाना। जी। हम्म, और 89 में आपकी शादी हुई और 99 में आपके साथ ये अपंगता हावी हुआ, लेकिन ये कैसे हुआ?
तो
सेवन एटी नाइन से लेकर 99 का जो दौर था उस टाइम को आपने कैसे जिया और किस तरीके से उसको?
जी। वैसे तो मैं बहुत नीरस और उदास किस्म की इंसान नहीं हूँ, मैं बहुत खुश रहती हूँ जिस भी उसमें, और आ, लेकिन अगर सही मायने में कोई मेरी कहानी लिखे तो, और अगर मैं खुद भी अभी कहने लगूँ तो शायद जो सुन रहे होंगे श्रोतागण वो शायद रो पड़े, क्योंकि आ, मुझे हंसता हुआ देख के कोई ये कहता नहीं कि आपकी ज़िंदगी में इतने कष्ट रहे हो, लेकिन अगर मैं आपसे सही मायने में शेयर करूँ, जब मेरी पहली बेटी का जन्म हुआ, वो प्रीमेच्योर रही, तो आप समझ सकते हैं कि जिसका खुद का बचपन अपंगता से जूझता हुआ निकला हो, उसका जो पहला बच्चा होता है उस पर क्या बीती होगी।
हम्म। जी। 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 हम्म। हम्म। उसके ऊपर क्या बीते? हम्म। जी।
और उसी वक्त, क्योंकि हमारा आर्मी का जो बड़ा हॉस्पिटल है उस साइड में, नागपुर में मेरी बेटी पैदा हुई थी, और पूना जो कमांड हॉस्पिटल है, आप मानोगे नहीं, वही बेड, वही वार्ड जिसमें मैंने अपना बचपन काटा, मैं अपने पहले बच्चे को लेके वहाँ पाँच महीने रही।
कब हुआ था ये? हम्म। हम्म।
लेकिन ये था कि पाँच महीने बाद उसका बिल्कुल डॉक्टर्स ने उसको क्लियर कर दिया और बिल्कुल नॉर्मल हो गया, उसने वेट पुट ऑन कर लिया।
नॉर्मल हो गया।
और लेकिन आप समझ सकते हैं कि वो पाँच महीने मेरे लिए कैसे निकले होंगे कि और मैं, लेकिन कहीं पे मैंने उसको ऐसे लिया कि शायद ईश्वर ने चाहा कि जितनी सेवा मेरे माँ बाप ने मेरी करी वहाँ रह के, अब मैंने उसकी कीमत समझी कि एक माँ बाप होके एक बीमार बच्चे की जब आप सेवा करते हो और दिन रात अस्पताल के चक्कर काटते हो तो वो क्या होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। समझ गए। हम्म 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 हम्म, जी। जी बिल्कुल।
तो पर हमने उसको भी बड़े अच्छे फेज़ में लिया, हमने ज़िंदगी ने और मेच्योरिटी दी। फिर पाँच साल के गैप के बाद 1995 में मेरी दूसरी बेटी हुई, बिल्कुल हेल्दी प्रॉपर एक बच्चा हुआ।
जी।
लेकिन उस दौरान मेरी पीठ का दर्द दोबारा शुरू, साढ़े तीन सेंटीमीटर बाय डेढ़ सेंटीमीटर का ट्यूमर उसी जगह जहाँ बचपन में आया था, लेकिन इस बार स्पाइनल कॉर्ड के अंदर से, मतलब ना साइड से ना ऊपर से ना नीचे से, बिल्कुल अंदर से वो आया।
हम्म। वहीं पे दोबारा ऊपर से काफ़ी अंदर से आ गया।
और वो सिचुएशन देखते ही सब कांप गए। एंड मैं अभी अभी एक ब्यूटी कॉन्टेस्ट जीत कर गई थी, तो आप समझ सकते हैं एकदम फिट फाइव नाइन मेरी हाइट है और लंबे बाल, और सबने ऐसे देखा और सब दंग रह गए।
बिल्कुल। हम्म।
अकेली गई थी मैं क्योंकि मम्मी के पास दोनों बेटियां छोड़ के गई थी। मेरे फादर भी साउथ अफ्रीका में डेप्यूटेशन पे थे, वो एक सिविल फर्म के साथ काम करने लगे थे रिटायरमेंट के बाद।
अच्छा। हम्म हम्म
हस्बैंड मेरे कारगिल सेक्टर में थे।
जी।
तब तक कारगिल की लड़ाई छिड़ चुकी थी क्योंकि ये मई तेईस की बात है।
छिड़ चुके थे। हम्म हम्म। हम्म।
वैसे भी जिस बीमारी में अब आप हैं उसमें ऑपरेशन से ज़्यादा ऑपरेशन के बाद की जो केयर है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट।
तो आपको कम से कम तीन या चार महीने हॉस्पिटल में रहना है। मतलब जो मेरे कर्नल बातिश मेरे डॉक्टर थे, उनका आंखों से एकदम पानी आ गया। कहते कि इतनी खूबसूरत लड़की और इतनी यंग एज में, बिकॉज उनको ट्यूमर देखते पता था कि इसका अंत पैरालिसिस है, क्योंकि जैसे ही उस ट्यूमर को रोकना बहुत ज़रूरी था, वो ऊपर की तरफ एक बेल की तरह चढ़ रहा था और थोड़ा और ऊपर आ जाता तो मेरे हाथ भी चले जाते।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई बार लोग मुझे पूछते हैं, तुम्हें डर नहीं लगा कि तुम पैरालिसिस तुम्हें होने वाला था?
हम्म
मैंने कहा कि मेरे, मैंने कहा शायद ईश्वर ने सही समय चुना था कि सारा ध्यान तो वहाँ था कि भाई उनका क्या हो रहा है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि उस वक्त हमारे परिवार पे क्या गुजरी होगी कि एक जना लड़ाई के मैदान पे है, दूसरा पैरालाइज हो रहा है, दो छोटे छोटे बच्चे हैं, वो भी लड़कियाँ।
और पति पैरालिसिस हम्म, कर हम्म, सही बात है हम्म, हम्म, सही बात है। मैं एक पैरालिसिस
कुल मिला लें तीन ऑपरेशन की तीन लेयर में जो टाँके लगते, तो आप सोचिए कि वो जो पीठ है वो तीन बार कटी है, तीन बार जुड़ी है, और जो वर्टिब्रल कॉलम, वैसे ही रीढ़ की हड्डी की एक जो ऑपरेशन को काफ़ी डेंजरस माना जाता है।
पूरा।
तो जो सिचुएशन ये हो गई कि छाती के निचला हिस्सा तो पैरालिसिस में चला गया और कंधों के बीच का और कंधों का हिस्सा जो कार्यरत रहा उसमें एक सौ तिरासी टांके और ये आ गए।
हम्म हम्म।
आगे बढ़ने से पहले सुनते हैं एक प्यारा सा गाना।
इन सबसे उभरते हुए आप किस तरह
महाराष्ट्र के कुछ लोगों ने मुझे तैरते हुए देखा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो पैरालंपिक कमेटी के जो महाराष्ट्र के हैं और हमारे डिस्ट्रिक्ट के हैं, उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया कि मैडम आप तैर लेती हैं तो क्या आप नेशनल्स में महाराष्ट्र के लिए तैरेंगी?
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैंने कहा जी कितना तैर लेती हैं? मैं कहा मैं तो तैर लेती हूँ, मैं आप मुझे तैरा लो।
हम्म, हम्म।
तो कहते हैं तो मैडम क्या होता है कि महाराष्ट्र और हरियाणा का हमेशा गोल्ड के ऊपर नेक टू नेक कंपटीशन चलता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उन्होंने बोला कि अगर आप तैरेंगी तो आप जितना भी तैरेंगी वो सारे गोल्ड हैं, क्योंकि आपकी श्रेणी में तो अभी तो कोई है ही नहीं और है भी तो आपसे अच्छा नहीं।
हम्म, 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 बिल्कुल। कोई है नहीं। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ऐसे खेल खेल में, क्योंकि स्पोर्ट्समैन का अंदर जुनून तो था ही, तो पहुँच गए हम नेशनल्स के लिए 2006 में।
हाँ, इनकरेजमेंट होता है। हम्म, जी, हम्म। हम्म, हम्म।
पानी में उतरूं गोल्ड, पानी में उतरूं गोल्ड।
हाँ, गुड।
पहले 50-50 मीटर के तीन स्ट्रोक किए, तीन गोल्ड उठाए, फिर 100-100 मीटर किया, फिर तीन गोल्ड उठाए।
हम्म। हम्म।
तो मतलब एक घंटे के अंदर मेरे पास छह गोल्ड मेडल और छह नए रिकॉर्ड और सीधा एशियन games की क्वालिफिकेशन।
छह गोल्ड मेडल, छह नए रिकॉर्ड।
तो और यहाँ से मेरा स्पोर्ट्स स्टार्ट हुआ।
और ये यहाँ से स्टार्ट हुई आपका स्पोर्ट्स की ओर।
और फिर
छह गोल्ड नहीं, एक बार छह गोल्ड आपने जब एक साथ लिया तो फिर आपके अंदर किस तरह का उत्साह बढ़ा?
हाँ, उत्साह क्या, वो तो आ, ऐसा लगा जैसे आ, हर गोल्ड के साथ मेरा किसी अंग में जान वापस आ गई हो। और वो तमन्ना जो मेरी वहाँ की थी कि मैंने नेशनल्स का मेडल नहीं लिया, वो मैंने अचानक मेरी पूरी हो गई।
हम्म, हम्म। कुल मिलाकर आपके हिसाब से टोटल कितने मेडल आपने एक साल के दौरान जीत लिया?
एक साल में करीबन चार से पाँच गोल्ड स्विमिंग के नेशनल लेवल के, तीन गोल्ड थ्रोज के और उतने ही फिर स्टेट लेवल के।
हम्म। रोज के
तो एकदम से मेरी झोली मेडलों से भर गई।
ऐसे बढ़ गए। और दोनों में अलग अलग, एक तो स्विमिंग था, एक फिर आपका थ्रो।
हाँ, और स्विमिंग में आ, फिर मैं वर्ल्ड ओपन वर्ल्ड चैम्पियनशिप में गई 2008 में बर्लिन।
लेकिन क्या हम्म
वहाँ जाके मुझे एक चीज़ का एहसास हुआ और वो ये हुआ कि मुझे जिस कैटेगरी में तैराया जाता है उसमें कहा जाता है नो यूज़ ऑफ़ लेग, सिर्फ हाथों के यूज़ से आप तैरते हैं। स्विमिंग में पानी की जो क्लासिफिकेशन है वो मुझे सूट नहीं कर रही थी, तो मैंने 2008 के बाद 2009 की जो तैयारी करी इंटरनेशनल लेवल की, फिर मैंने एथलेटिक्स की करी।
सूट नहीं करी। एथलेटिक्स आपका थ्रो, जिसमें कि आप तीनों हैं, शॉटपुट है, जैवलिन है।
थ्रोज थे मेरे तीनों, जैवलिन और डिस्कस है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि किसी मीट में कोई थ्रो आ जाती, किसी मीट में कोई थ्रो आ जाती है।
जी
अब जैसे कॉमनवेल्थ में शॉटपुट थ्रो था, लेकिन एशियन games में शॉटपुट इवेंट ही नहीं था, जैवलिन और डिस्कस हूँ।
जी। आगे यदि हम लिम्का अवार्ड के बारे में बात करें, जो आपके नाम से दो लिम्का अवार्ड हैं, इसको आपने कैसे जीता और इसका सफ़र कैसा रहा?
पंद्रह जून को गऊ घाट इलाहाबाद पे मैंने फिर वो रिकॉर्ड बनाया आठ में।
हम्म हम्म हम्म। पंद्रह हज़ार दो हज़ार दो हज़ार आठ में आपने रिकॉर्ड बनाया और स्विमिंग में बनाया आपने।
हाँ जी, और स्विमिंग में बनाया। तो उसके बाद कम से कम लोगों ने ये तो कहना छोड़ दिया कि स्विमिंग मेरे लिए एक मजाक था, क्योंकि जब लिम्का का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना और
तो आप मजाक लिम्का वर्ल्ड रिकॉर्ड आपने दो बार बनाया।
एक बार मोटरसाइकिल चलाने के लिए, हाँ जी, वो 2009 जनवरी में हुआ।
अच्छा, एक बार मोटरसाइकिल चलाने के लिए, वो कब हुआ था? अच्छा, तो कितना अच्छा लगता है अपने आप को, अपने आप को कितना सुकून मिल पाता है?
आ, सुकून तो अच्छा, पता है इसमें दो चीज़ें होती हैं। एक तो ये होता है कि आपको बहुत खुशी होती है कि आप ये कर पाए, और दूसरा एक अब मुझे लगता है कि ये ये एक जो मैंने हमेशा सुना है कि प्रेशर रहता है दिमाग में कि अब जो भी मिलता है वो कहता है हाँ जी अब अब क्या कर रहे हो, मतलब अब मुझे
जी। जी जी। <laughs> और भी कुछ करना है।
अब मुझे खाली बैठना ही अलाउड नहीं है।
जो हमारे श्रोता हैं, जो लिसनर हैं, जो इस कार्यक्रम को सुन भी रहे हैं, आपको देखकर आपको क्या लगता है कि खासकर जो बच्चे कुछ उसमें हैंडीकैप्ड भी होते तो उनको किस तरीके से आगे बढ़ना चाहिए, अपने कैरियर को किस तरह से आगे उड़ान देना चाहिए?
देखिए, सबसे एक इंग्लिश की बड़ी फेमस कहावत है, चैरिटी बिगिंस एट होम। अगर कोई अपंगता से ग्रस्त है, खाली मैं ये नहीं कह रही कि शारीरिक अपंगता, आदमी अगर घबराता है या उसका कॉन्फिडेंस लेवल लो है तो वो एक मानसिक रूप से भी अपंग माना जाता है, या अगर उसमें एटीट्यूड नहीं है खुश रहने का, तो मैं समझती हूँ जो इंसान खुश नहीं रह सकता वो तो वैसे ही अपंग है।
जी।
तो आ, घर पे अगर हम उस इंसान को कॉन्फिडेंस दें पहले और उसको ना अपंगता महसूस होने दें, परिवार साथ खड़ा हो, तो फिर उसके अंदर एक जो कॉन्फिडेंस आता है, फिर धीरे धीरे सोसाइटी में कॉन्फिडेंस आता है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
और आ, मैं मानती हूँ कि शारीरिक रूप से कोई अपंग नहीं होता, अपंग आप हमेशा अपने मन से, दिल से, अपने विचारों से आप होते हो।
मन से होते हैं। हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू बहुत बहुत, अब सुनने के लिए धन्यवाद। <laughs> नहीं तो आजकल तो क्रिकेटर्स सेलिब्रिटी हैं या टेनिस वाले सेलिब्रिटी हैं या बॉलीवुड वाले सेलिब्रिटी हैं, एक एक अपंग अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी से इतनी ज़्यादा बात करने के लिए मुझे शुक्रिया कहना चाहिए।
उन्हीं को लोग ध्यान दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मुझे यानी NirbhayKarn को अनुमति दीजिए।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार।
Press the bell icon on the YouTube.